Hello dosto, Ink Exam channel में आप लोगों का स्वागत है। आइए देखते हैं गरम पंथी उग्रवादी चरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए हम इन प्रश्नों को देखते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट, गदर पार्टी के प्रमुख नेता कौन थे? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, लाला हरदयाल गदर पार्टी के नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1905 के बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, लॉर्ड कर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर, शेर ए पंजाब किसका उपनाम है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, लाला लाजपत राय का शेर ए पंजाब के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे मैं उसे लेकर रहूँगा, इस वाक्य को किसने कहा था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष प्रस्तुत किया गया था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, 1909 में मार्ले मिंटो सुधार बिल प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 को किस नाम से जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, मार्ले मिंटो सुधार 1909 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में गरम दलीय आंदोलन का पिता किसे कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, बाल गंग बाल गंगाधर तिलक को भारत में गरम दलीय आंदोलन का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत भारत में किसके द्वारा की गई थी? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, 1909 का मार्ले मिंटो सुधार बिल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, 1906 में। भारत में मुस्लिम मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल गंगाधर तिलक द्वारा शुरू की गई साप्ताहिक पत्रिका का क्या नाम था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, केसरी। केसरी जो है बाल गंगाधर तिलक द्वारा शुरू की गई थी, ये एक साप्ताहिक पत्रिका थी। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के 1905 और 1917 की अवधि को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, उग्रवादी चरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, सन 1907 में। 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय किसको जाता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, सलीमुल्ला को मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन, पंजाब केसरी के नाम से किसको जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, किस गवर्नर जनरल ने 1911 में भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली करने की घोषणा की थी? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, लॉर्ड हार्डिंग ने की थी। 1911 में भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली को स्थानांतरित किया था लॉर्ड हार्डिंग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन, महाराष्ट्र में गणपति उत्सव प्रारंभ करने का श्रेय किसको जाता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, महाराष्ट्र में गणपति उत्सव की जो शुरुआत की थी वो बाल गंगाधर तिलक ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन, अल हिलाल समाचार पत्र किसके द्वारा राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए शुरू किया गया था? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number three, Abul Kalam Azad ने अल हिलाल समाचार पत्र की राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए इन्होंने शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बंगाल विभाजन के विरुद्ध विद्रोह किसने किया था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने बंगाल विभाजन के विरुद्ध विद्रोह शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी, किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत वंदे मातरम बना? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, स्वदेशी आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन, मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, आगा खां जो है मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष था। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी टू, गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, गीता रहस्य नामक ग्रंथ बाल गंगाधर तिलक द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, भारतीय अशांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है। Next question twenty four, Lord Hardinge ने बंगाल के विभाजन किस वर्ष रद्द किया था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, 1911 में लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल का विभाजन रद्द कर दिया था। Next question twenty five, Annie Besant Congress की अध्यक्ष कब निर्वाचित हुई थी? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, कलकत्ता अधिवेशन 1917 में एनी बेसेंट जो है कांग्रेस की अध्यक्ष निर्वाचित हुई थी। दोस्तों यह वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबाइए, जिससे सही समय पर आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। दोस्तों यह सभी सभी सेलेक्टिव क्वेश्चन है और आपके परीक्षाओं में बार बार रिपीट होते हैं, इसलिए इन परी इन क्वेश्चनों को परीक्षाओं से पहले ज़रूर देखिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you.